तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो Swallowed Star के नेक्स्ट Novel के एपिसोड नंबर 215 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि Luo Feng ने अपने लिए एक मिशन को चूज कर लिया होता है और वहाँ पे उसके जाने के लिए अपनी सारी चीज़ों का बंदोबस्त भी कर लिया होता है। और अब फिर हमें सीन चेंज कर सेकेंड डे को दिखाया जाता है, जहाँ पे Luo Feng अपने साथ ब्लैक आर्मर और बूट्स को पहने हुए होता है और उसी के साथ उतने सिक्स एस शील्ड को भी लिए हुए होता है, जिसके साथ एक ब्लड शैडो ब्लेड होता है। यहाँ पे Luo Feng ने नानसन आर्मर्स को कंसीडर नहीं किया होता है और यहाँ पे ये सारे कस्टम में बने हुए होते हैं उन मटेरियल से जो कि ब्लड रिवर वर्ल्ड में पाए जाते हैं। और यहाँ पे रही बात क्लाउड कॉइन वाइन और क्वांटम कंप्यूटर की, तो वो वहाँ पर नहीं जा सकते, वो रेगुलेशन के खिलाफ है। इसलिए उसने अपने इन सारी चीज़ों को मोसा क्लैन के बॉडी को पहनने के लिए दे दिया होता है। और अभी के मर्तबा बबाता भी उसके स्टोरेज स्पेस के अंदर ही होती है, जो कि Luo Feng के इंस्ट्रक्शन के अंदर होता है। और यहाँ पे बबाता भी उस एरिया में जाने से फॉरबिडन होती है, लेकिन अभी के मर्तबा Luo Feng उससे मेंटली तो कम्युनिकेट कर ही सकता है। और फिर यहाँ पे बबाता को दिखाया जाता है जो कहती है डैम, आखिर किसने सोचा था कि मैं भी तुम्हारे साथ लाइफ एंड डेथ सिचुएशन में जाऊंगी। मैंने कितनी ही बार तुम्हारे टीचर के साथ लाइफ एंड डेथ सिचुएशन का फेस किया है। और यहाँ पे Luo Feng भी स्माइल करते हुए कहता है हम्म तुमने सही कहा। और तभी Luo Feng के सामने एक यूनिवर्स शिप आ जाता है जिसमें कि स्टार फ्रैगमेंट मौजूद होता है। वहां पे हमें ऑडो को दिखाया जाता है, जहां पे Luo Feng से कहते हैं your majesty इस मिशन पे बहुत ही सावधानी से रहिएगा। और Luo Feng भी हाँ बोलता है, और फिर वो Luo Feng वहां से निकल जाता है। और यहाँ पे जितने भी hundred guards thousand staff members होते वो सब Luo Feng को गुड लक कहते हैं। और Luo Feng वहाँ पे एक यूनिवर्स शिप जो कि वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी की तरफ से आया हुआ होता है उसमें चला जाता है और वो शिप भी अपने रास्ते निकल जाता है। और अब फिर हमें डार्क यूनिवर्स फिर से यूनिवर्स शिप को दिखाया जाता है, जहाँ पे उस शिप में एक beautiful purple short hair lady होती है जो Luo Feng से कहती है your majesty हम ब्लड रिवर वर्ल्ड की तरफ जा रहे हैं। अभी के मरतबा हमारी speed already 36 time light speed के बराबर आ चुकी है और हम 19 घंटे में वहां पे पहुंचने वाले हैं। और फिर वो कहती है कि आपके बाद 19 घंटे के बाद मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी, इसलिए आप रेस्ट ले सकते हो। Luo Feng भी इसके लिए शुक्रिया कहता है। Luo Feng उसके बाद अपने सोफा पे बैठ जाता है और अपने ग्लास में वाइन को भरता है। वो उसको टेस्ट करने लगता है। और इसी के साथ Luo Feng अपने कंसियसनेस को वर्चुअल यूनिवर्स में भी भेज देता है ताकि वो अपने blade technique illusionary seven blades को सीख सके। और अभी के मतलब Luo Feng ने अपने सारे ब्लेड्स को अच्छे से सीख रहा होता है अपने कॉन्शियसनेस में ही। अभी देखा जाए तो सेवन ब्लेड्स में उसकी सबसे प्रोफेशियंट डचमैन पाइप होती है और यहाँ पे ये उसी मोसा क्लैन की बॉडी होती है जो कि अपने प्रोफिशिएंट होती है असैसिनेशन में। और यहाँ पे Luo Feng ने बहुत ही लंबे समय से अपनी कंप्रीहेंशन को ट्रेन किया होता है। अभी का मतलब Luo Feng का अर्थ बॉडी वो डचमैन पाइप के लिए काबिल था, जैसे कि वो सभी अलग अलग फील्ड में थे। और अब फिर हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जहाँ पे वो अपने ब्लेड वर्क और मूवमेंट को अपने माइंड में ही रिवाइज कर रहा होता है। लेकिन अभी के दरमियान उन्नीस घंटे इसी में बीत जाते हैं और वो लड़की आती है और कहती है your majesty हम लोग यूनिवर्स ट्रैवल में पहुंचने वाले, हम लोग एक्चुअल यूनिवर्स से निकलने वाले। और वो कहती है कि हम लोग अभी यूनिवर्सल ट्रैवल में आने और दस सेकंड बाद उसका पूरा सिर्फ स्टेबल हो जाता है, वो लोग फाइनली आ जाते हैं। वो लेडी ऑर्डर करती है एक्सटर्नल सिमुलेशन की, जिसमें कि बाहर सबका दिखने वाला था। और अब फिर Luo Feng जब बाहर के सराउंडिंग्स को देखता तो वो भी शौक रह जाता, क्योंकि वहाँ की सीनरी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होती है। Luo Feng कहता ये तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। तो वहाँ पे वो देखता है कि उस एक्सटर्नल वर्ल्ड में पूरा वर्ल्ड मिस्ट से भरा हुआ होता है, सारी जगह स्पेस डेब्रिज मौजूद होती है जो कि बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस थी। यहाँ तक कि कुछ दूरी पे ही वहाँ पे ब्यूटीफुल पैलेस भी फ्लोट कर रही होती है। वहाँ फिर हमें उस लेडी को दिखाया जाता है जो कहती है कि ये जगह हेवन एरोजन पैलेस कहलाता है और यहाँ पे वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी के एब्सोल्यूट वॉरियर्स यहाँ पे आके अपने स्टडी को करते हैं। और यहाँ पर वो आगे बताते हैं कि इसी जगह से ज़्यादा दूर नहीं एक जगह है जिसे हम एम्प्टी सेक्टर कहते हैं, वहाँ पे हम यूनिवर्स शिप को वहाँ पे अपनी यूनिवर्सल ट्रैवल के लिए ले जा सकते हैं, मतलब कि वहाँ का स्पेस पूरी तरीके से खाली है। तो ये सुनकर Luo Feng में शौक हो जाता। तो लेडी कहती है कि हाँ आपने सही सुना। और अब फिर यहाँ पे वो कहती है कि अभी के दरमियान हम लोग वहाँ पे ब्लड रिवर पे जाने वाले हैं और अभी आपको मैं वहीं पे भेजने वाली हूँ। और अब फिर वो कहते हैं कि your majesty इसके बाद आपको अपने शिप पे रिलाई करना होगा क्योंकि यहाँ पे हमारी शिप नहीं जा सकते। वो कहते हैं कि मैं ये आशा करती हूँ कि आपने अपनी शिप को लाया ही होगा, आपने अपने ट्रेनिंग मैनुअल में सारी चीज़ों को देख रखा था। तो Luo Feng भी हामी भरता है और अब फिर केबिन का दरवाज़ा ओपन होता है, Luo Feng वहाँ से बाहर निकलता है, जिसके बाद वो अपने उस हेवन इरोजन पैलेस में आ चुका होता है। Luo Feng वेव के साथ वहाँ पे अपनी सिल्वर पिरामिड शिप ले आता है जो कि कोई और नहीं ऑटोमन शिप होती है जो कि उसने अर्थ से एक्वायर की होती है। और ये शिप बहुत ही एक्सेप्शनल शिप होता है। बात की जाए मोबिलिटी की या डिफेंस की तो ये उतनी भी बुरी नहीं थी।
और फिर लू फेंग अपने सिल्वर पिरामिड में आ जाता है और वहाँ पे वो अपने एक्सटीरियर सिमुलेशन को ऑन करता है, जहाँ पे एक नॉर्मल मीटियोर फ्रैगमेंट दिखता है। और फिर वहाँ का सिर्फ बाहर की तरफ का दिखाने लगता है, वो एक्सेलरेट करके आगे की तरफ बढ़ जाता है। और हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जो कि अभी अपने कंट्रोल रूम में होता है। वहाँ पे वो उन सारे सराउंडिंग को देख पाता है और लगभग तीन घंटे बाद वो उस एटमॉस्फेयर में आ जाता है। और यहाँ पे लू फेंग देखता है कि ये वर्ल्ड ब्लड रिवर वर्ल्ड होता है, जहाँ पे आउटसाइडर तो आते हैं लेकिन उन सबको ऐसे करके आना होता है कि कोई बाहर वाले पहचान ना पाए। और अब फिर लू फेंग उन सबको देखता है, जहाँ पे वो कहता है कि यहाँ का ब्लड रिवर वर्ल्ड ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, यहाँ तक कि इस वर्ल्ड में अनडाइंग बीइंग भी मौजूद है, इसलिए मुझे अपने आइडेंटिटी को रिवील नहीं करना है। और अब फिर वो कहता है कि ये बहुत ही अजीब है, अगर बात की जाए वर्चुअल यूनिवर्स की स्ट्रेंथ की तो वो आराम से पूरे ब्लड रिवर को क्लियर कर सकते हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा पावरफुल है, यहाँ तक कि वो इस हेवन इराजन को अपने प्लेस में क्यों नहीं शामिल कर देते और वो इसको डोमिनेट क्यों नहीं करते हैं। और यहाँ पे लू फेंग के मन में बहुत सारे सवाल होते हैं, लेकिन कहता है कि और वो कहता है छोड़ो भी, वैसे भी मुझे इन सबसे कोई लेना देना नहीं है। और अब फिर हमें सीन चेंज कर तीन घंटे बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां पे वो ऑटोमन शिप अपने नॉर्मल मीटियोर पे आ चुका होता है, जो कि ब्लड रिवर वर्ल्ड का अपना खुद का एटमॉस्फेयर होता है। और अब फिर बबाता उससे कहती है कि अब मैं इससे आगे नहीं जा सकती हूँ। और अभी के मरतबा बबाता अपने स्टोरेज रिंग में आ चुकी होती है। और अब फिर लू फेंग वहाँ पे चारों तरफ देखता है, जहाँ पे ब्लड रिवर वर्ल्ड में टोटल 18 क्लाउड्स रिवर्स मौजूद थे। वहाँ पे लू फेंग ने अपने मिशन के इंट्रोडक्शन में ही देखा था कि यहाँ पे टोटल 18 लेयर्स ऑफ क्लाउड्स मौजूद है, जो कि अलग अलग लेवल को रिप्रेजेंट करते हैं। और जैसे जैसे वो आगे जाएगा वैसे वैसे लेवल्स और भी ज़्यादा हार्ड होते जाएंगे। और यहाँ पर तो एबोरिजिनल ब्लड रिवर वर्ल्ड में किसी की भी हिम्मत नहीं कि वो 18 लेवल में जा सके, क्योंकि वहाँ पर जाना बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है। इसी मर्तबा यहाँ पे इन सब का सर्वाइवल रेट भी बहुत ही लो है। और फिर लू फेंग कहता है कि मुझे बाकी सबके बारे में इतना वरी नहीं होना है, मुझे बस अपने मिशन को कंप्लीट करना है। और वो कहता है कि अगर मैंने यहाँ पे कोई एबोरिजिनल से मीट किया तो मुझे वहाँ से निकलना ही ठीक होगा। और अब फिर लू फेंग अपने शिप से बाहर निकलता है, जहाँ पे लू फेंग जैसे निकलता है उसे वहाँ की ग्रेविटी महसूस होती है, जहाँ पे लू फेंग कहता है कि ये तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ग्रेविटी है, इस स्ट्रॉन्ग ग्रेविटी के अंदर तो कोई भी नॉर्मल स्टार लेवल का बंदा भी नहीं उतने अच्छे से कर पाएगा। यहाँ पे यहाँ पर तो मिनिमम रिक्वायरमेंट्स भी स्टार लेवल का बंदा होना चाहिए। और लू फेंग अपने इजी सारे कैलकुलेशन को करने लगता है। और अब फिर हमें लू फेंग को दिखाया जाता है जहाँ पे वो आगे बढ़ जाता है एटीन लेयर की तरफ। अब यहाँ के उसकी स्पीड बहुत ही स्पीड होती है और पंद्रह मिनट के बाद ही वो फाइनली ब्रेक थ्रू कर देता है, फर्स्ट फर्स्ट क्लाउड लेयर को ब्रेक थ्रू कर दिया होता है। अब फिर लू फेंग वहाँ पे आ जाता है, जहाँ पे वहाँ पे चारों तरफ देखता है, जहाँ पे एंशिएंट फॉरेस्ट होता है जो कि एटलीस्ट टेन थाउजेंड किलोमीटर्स में फैला हुआ होता है। और वहाँ के एजेस पे कोई भी आराम से देख सकता है कि वहाँ पे शहर मौजूद है। और अब फिर हमें उस एंशिएंट फॉरेस्ट और माउंटेन रेंज को दिखाया जाता है, जहाँ पे सारे गेस्ट का वेलकम किया जाता है। और फिर वहीं पे आता है और फिर फिर से वहाँ पे उस टेरिफाइंग ग्रेविटी के बारे में बात करता है। वो कहता है कि अभी के मर्तबा मैं अभी यूनिवर्सल लेवल नाइन पे हूँ, इसी कारण मुझे यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। और फिर Luo Feng वहाँ पे आगे बढ़ता है, जहाँ पे 2000 मीटर की डार के आगे में एक एक बड़ा सा सांप मिलता है, जहाँ पे एक आदमी भी होता है। और फिर Luo Feng उसी की तरफ निकल जाता है। हमें उस स्नेक को दिखाया जाता है कि जो कि 60 मीटर लंबा जेड ग्रीन स्नेक पर्सन होता है। और यहाँ पे Luo Feng के सामने वो अपने मुंह खोलता है जो कि थ्री टू फोर मीटर बड़ा होता है डायमीटर की, जो कि इस Luo Feng को स्वेलो करने की कोशिश करता है। और हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जो कि उस स्नेक से तो बिल्कुल ही नहीं डरा होता। और बात की जाए इस स्नेक्स की तो वो 20 स्टोरी बिल्डिंग के बराबर होती है और Luo Feng तो उसके सामने डॉट के बराबर भी नहीं था। और यहाँ पे स्नेक के एक्सप्रेशन तुरंत बदल जाते हैं जब वो Luo Feng को देखता है। हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जहाँ पे अभी के मर्तबा वो अपनी किसी पावर को यूज करता है, जहाँ पे उस स्नेक की कॉन्शियसनेस लॉस्ट हो जाती है। इसी के मर्तबा वो इतनी ज़्यादा डर को महसूस करने लगता है। Luo Feng कहता है कि ये एबोरिजिनल ब्लड रिवर, यहाँ पे कई सारे वाइल्ड बीस्ट भी मौजूद है और यहाँ पे जितने भी बीस्ट है वो लगभग स्टार लेवल फाइव और सिक्स के मर्तबा के हैं। और यहाँ पे वो अगर मेरी तरफ देखे भी तो ये उनके लिए सुसाइड हुआ, क्योंकि अभी Luo Feng अपनी कॉन्शियसनेस स्ट्रेंथ को प्रेशर के हिसाब से यूज कर रहा होता है, जिसके मर्तबा कोई भी स्टार लेवल फाइव या सिक्स का बंदा ही क्यों ना आ जाए, Luo Feng अपने प्रेशर जो अपने कॉन्शियसनेस से होता है उसी से उसको मार सकता है। और Luo Feng की तो कॉन्शियसनेस तो आप जानते ही हैं पहले से ही बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जो कि एक पाइनिकल डोमेन लॉर्ड की है। यहाँ तक की बात की जाए तो सेक्टर लॉर्ड के लेवल वन तक की कंपैरिजन किया जा सकता है। इसी कारण उन सबके कॉन्शियसनेस प्रेशर पे इतना ज़्यादा ह्यूज गैप मिलता है। अभी के मर्तबा देखा जाए तो Luo Feng वहाँ पे आगे बढ़ता है, जहाँ पे फिर से Luo Feng वहाँ पे कई सारे लेवल फाइव स्टार लेवल सिक्स के बीस्ट को देखता है। और फिर यहाँ पे Luo Feng उन फॉरेस्ट को देखता है, वहां से आगे बढ़ने लगता है। और फिर हमें सीन चेंज का ब्लड रिवर क्रिस्टल को दिखाया जाता है, जहाँ पे एक स्पेशल ट्रेजर्स होता है जो कि इस पूरे वर्ल्ड को उस तरफ प्रोटेक्ट कर रहा होता है। और फिर Luo Feng आगे बढ़ जाता है और यहाँ पे हमें एज ऑफ माउंटेन रेंज का दिखाया जाता है, जहाँ पे एक टीम उसके तरफ बढ़ने लगती है। रवि के मर्तबा हमें उन टीम को दिखाया जाता है, जहाँ पे एक बंदा उससे कहता है यंग मास्टर ये आपका पहला टाइम है कि आप इस वाइल्ड बीस्ट फॉरेस्ट में आए हैं, इसलिए आपको केयरलेस नहीं होना होगा, आपको बस इस एजेस को ही एक्सप्लोर करना होगा, आपको ज़्यादा अंदर तक नहीं जाना होगा। और हमें एक स्ट्रॉन्ग स्टोरी मैन को दिखाया जाता है जो कि 1.8 मीटर लंबा होता है और उसकी मोटी सी बाजू होती है, वो बहुत ही एसेंस से भरा हुआ होता है। और फिर हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो उसको कहता है थर्ड अंकल आपको इतनी वॉरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और फिर हमें एक यूथ को दिखाया जाता है जो कि सिल्वर आर्मर में पहने हुए होता है, वो हंसकर ये सब बोल रहा होता है। और अभी के मर्तबा वहाँ पे अपने पास से ब्लैक बो लिए हुए होता है जो कि बो एंड एरो होता है, उसी को यूज कर रहा था। और जैसा कि यहाँ पे टेक्नोलॉजी उतनी मौजूद नहीं है तो यहाँ पे लेजर गन जैसी ये सब चीज़ें मौजूद नहीं है। और फिर वहाँ पे तभी वहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग स्टडी मैन को जो हंस रहा होता है उसे कुछ महसूस होता है। वहाँ पे एक मांगू बीस्ट होता है, वो कहता है कि हम लोग यहाँ पे मांगू बीस्ट के टेरिटरी में आ चुके हैं। और यहाँ पे ये सुनकर वहाँ पे जितने भी गार्ड्स होते हैं सबके एक्सप्रेशन सीरियस हो जाते हैं, क्योंकि ये मांगू बीस्ट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और यहाँ पे वो उसके एरिया में आ चुके होते हैं। और फिर हम उस यूथ को दिखाया जाता है जो कहता है मांगू बीस्ट उसे मुझ पे छोड़ दो। ये देखकर थंडर अंकल उससे बोलते हैं कि तो यंग मास्टर को हमें दिखाया जाता है जो कहता है कोई दिक्कत नहीं, वो अपने तीर धनुष को उठाता है और अपने फाइट करने के लिए रेडी होता है। और अभी की मरतबा वो टीम आगे बढ़ने लगते हुए हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे वो एक ब्लैक आर्मर स्किनी यूथ को देखते हैं जो कि अपने शील्ड को लिए होता है एक रिवर के पास। और अभी की मरतबा वो एक बारबेक्यू मीट को खा रहा होता है बड़े ही आराम से। हमें huge grey blood set house को दिखाया जाता है जो उसकी तरफ भी बढ़ रहा होता है। और अभी के मरतबा हमें उस स्किनी यूथ को दिखाया जाता है जहाँ पे वो कुछ डिटेक्ट कर देता है। अभी के मरतबा हमें फिर से उन सबको दिखाया जाता है जहाँ पे मांग्यू बीस्ट आ जाता है और वहाँ पे उस पर अटैक करने वाला था। और यहाँ पे वो कहता है कि तुम अपनी मौत को देख रहे हो। और यहाँ पे उस बीस्ट को देखकर थंडर अंकल उससे कहते हैं मांग्यू बीस्ट ये कम से कम स्काई लेवल वाइल्ड बीस्ट है। और यहाँ पे हमें उस ब्लैक लाइट को दिखाया जाता है जहाँ पे उस ग्रे स्लेट हाउस को आके टकराता है, जिसके कारण वो ग्रे स्लेट हाउस उससे बहुत ज्यादा दर्द में चीखने लगता है। हमें दिखाया जाता है कि वहां पे वो जैसे ही आता है उसकी टीम भी गुस्से हो जाती है कि आखिर तुमने अटैक कैसे किया। हमें सिल्वर यूथ को दिखाया जाता है जिससे एक्सप्रेशन और भी ज़्यादा सीरियस हो जाते हैं। वहाँ पे मांगी बीस्ट को दिखाया जाता है जो कि पहले से ही इनके लिए रेडी होता है और जैसे ही वहाँ पे उसके अटैक करता है तो वो अपने उस एरो को डिफ्लेक्ट कर देता है और यहाँ पे वो उससे लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन अभी के मर्तबा हमें एक एक्स को दिखाया जाता है जो आके उस मैंग्यू बीस्ट को चीर के रख देता है, वो वहीं पे मारा जाता है। और अभी के मर्तबा में दिखाया जाता है कि उसे मारने वाला कोई और नहीं थंडर अंकल होता है। और यहाँ पे वो सिल्वर आर्मर भी ताली बजाते हुए कहता है कि थंडर अंकल तो आप आप तो बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और फिर हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कहता है तुम सबको केयरलेस नहीं होना है। इस मांग्यू बीस्ट के पास टू ट्रम्प कार्ड से, पहला तो उनके पंजे, वही दूसरा इसके पॉइजन ब्लेड्स। अगर इसके पॉइजन ब्लेड्स में आ गए तो तुम मार जाओगे इसके पॉइजन के मर्तबा में, इसलिए तुम्हें इसके पास नहीं जाना है। और फिर वो सब अपने हाथ में बात करने लगते हैं और हमें सिल्वर आर्मर यूथ को दिखाया जाता है जो कि उस ब्लैक आर्मर यूथ के पास जाता है और उससे हाथ मिलाता है और वो कहता है कि तुम्हारे एज और एक्सपीरियंस से तुम अभी जवान लगते हो। और यहाँ पे वो कहता है ब्रदर आखिर तुम कहाँ से हो?
और हमें उस सिल्वर आर्मर मैन को दिखाया जाता है जो कि अपने आप को एक सेवियर की तरफ देख रहा होता है कि मैंने उस बंदे की जान बचाई है। और अभी देखा जाए तो अगर उसने फायर नहीं किया होता तो वो बंदा नहीं बचता है। और हमें दिखाया जाता है कि वो बंदा कोई और नहीं ब्लैक हेयर मैन Luo Feng होता है। वो उससे कहता है थैंक्स। और अभी के मर्तबा हमें बताया जाता है कि उस मैंग्यू बेस्ट की पावर स्टार लेवल वन और टू की है। और अभी के मर्तबा वो स्नीक अटैक कर रहा होता है Luo Feng के, लेकिन Luo Feng को तो पहले से बहुत पहले से ही पता चल चुका था और वो उसे डिस्ट्रॉय करना ही चाहता था। लेकिन अभी के मर्तबा उसने देखा कि यहाँ पे एक पैशनेट सिल्वर आर्मर यूट है जो कि उसे बचाने की कोशिश कर रहा था, इसलिए उसने अपने स्ट्रेंथ को शो नहीं किया, नहीं तो ये स्टार लेवल वन के बंदे आखिर क्या कर पाते हैं। यहाँ पे वो अपने कॉन्शियसनेस से प्रेशर डाल के उसे बड़ी आराम से खत्म कर देता होता। और फिर हमें सिल्वर यूथ को दिखाया जाता है जो कि अपने इस बहादुर का काम करके उसके सामने बहुत ही ऊंचा बन रहा होता है और उसे क्या पता Luo Feng क्या चीज़ है, वो उसे चाहे तो ऐसे ही डिस्ट्रॉय कर दे। और फिर हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे Luo Feng उस एंशिएंट फॉरेस्ट को उस टीम के साथ छोड़ देता है, क्योंकि वहां पे Luo Feng भी उन सब के बारे में नहीं जानता था। और अभी के मर्तबा Luo Feng उन सब के साथ रह के उन सब के बारे में जानना चाहता था, यहाँ के कल्चर के बारे में और बाकी सारी चीजें के बारे में। और फिर हमें सिल्वर आर्मर यूथ को दिखाया जाता है जो कहता है कि तुम हमारे साथ रहोगे तो तुम सेफ रहोगे। अभी के मर्तबा यहाँ पे उससे लगता है कि ये ब्लैक आर्मर मैन जो कि Luo Feng है वो बहुत ही लेस एक्सपीरियंस है और यहाँ पे वो अपने से एक्सप्लोर करने आया था और इसी कारण वो यहाँ पे मर भी सकता था, इसलिए वो अपने घर इसको ला रहे थे इसको सेफ रखने के लिए। और अब फिर यहाँ पे तो वो अपने आप को हीरो की तरह समझ ही रहा था। और अब फिर वो Luo Feng की तरफ देखता और कहता है कि मैंने खुद को अभी तक इंट्रोड्यूस नहीं करवाया। वो कहता है कि मैं नाके हूँ और तुम, और हमें Luo Feng को दिखाया जाता है जो कहता है कि मुझे तुम फेंग बुला सकते हो। तो ये सुनकर सिल्वर आर्मर भी एक्सक्लेम करके बोलता है कि फेंग तुम्हारा नाम तो अच्छा है और अभी के मर्तबा तुम जरूर मुझसे बड़े होगे और इसलिए मैं तुम्हें बिग ब्रदर कह सकता हूँ। और वो कहता है कि हम लोग स्वैलोड माउंट सिटी में जाएंगे, क्या तुम मेरे साथ चलोगे, मेरे पास अगर टाइम होगा तो। वो कहता है कि हम लोग तुम्हें वहाँ के बारे में दिखाएंगे क्योंकि हम लोग उस सिटी में ग्रो किए थे। और फिर Luo Feng भी स्माइल करता है और यहाँ पे Luo Feng उस स्वैलोड माउंट जो कि उसने वर्चुअल कंपनी की इंफॉर्मेशन में देखा था, जहाँ पे उसने कई सारे डिटेल्स को भी देखा था कि यहाँ पे ब्लड रिवर वर्ल्ड बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, यहाँ पे सब कुछ का एक्सप्लेनेशन करना बहुत ही मुश्किल है। यहाँ पे कई सारे सीक्रेट प्लेसेस के बारे में भी Luo Feng ने जान रखा होता है जो कि उसके सेम ट्रेनिंग इफेक्ट को होता है कोर मेंबर्स के लिए। और इन्फॉर्मेशन के मुताबिक यहाँ पे देखा जाए तो Luo Feng को यहाँ पे पावर लेवल के बारे में पता चला था कि इस ब्लड रिवर वर्ल्ड में यहाँ पे नेटिव स्टूडेंट सेपरेटेड था कई सारे लेवल्स में, जिसपे कि ground level, sky level, cloud level, domain level, world level, undying speed यहाँ पे इन सब में बटा हुआ होता है। यहाँ पे यूनिवर्स स्टार ट्रेवलर लेवल होता है, star level universe, domain lord, sector और अनडाइंग बीइंग होता है। और इन सब के लेवल्स में उन सबको कंबाइन किया हुआ होता है, इन सब के नाम भी अलग अलग होते हैं, तो आप लोग कंफ्यूज मत होना। और आप यहाँ पे इन सारे सिटीज़ के बारे में बताया जाता है कि यहाँ पे सिटीज़ भी अपने अलग अलग टेरिटरीज में बटे हुए होते हैं। और यहाँ पे टेरिटरीज जो कि कोर होता है सिटी का, वहाँ पे एक लीडर होता है जो कि at least domain lord level होता है, जो कि डोमेन लेवल के मुताबिक यहाँ पे होता है। फिर यहाँ पे वो ऐसी बाकी सारे के बारे में बोलता है कि जहाँ पे वर्ल्ड सिटी का कोर होता है वहाँ का लीडर सेक्टर लॉर्ड होता है। इस वास्ट ब्लड रिवर वर्ल्ड में यहाँ पर एक city diameter of hundreds of millions kilometre, यहाँ तक कि बिलियंस ऑफ किलोमीटर्स में भरा हुआ है और यहाँ का पॉपुलेशन ट्रिलियंस में भी है। और यहाँ पे देखा जाए ब्लड रिवर वर्ल्ड में तो यहाँ पे total ten million world cities है और यहाँ पे ऐसे कई सब जगह भी है जहाँ पे अनडाइंग बीइंग भी रहते हैं। यहाँ का अनडाइंग बीइंग बहुत ही रैंकिंग होता है हाई और यहाँ पे कोई भी नॉर्मल बंदे के वो इंटरफेयर नहीं करते, मतलब कि उन अनडाइंग बीइंग अपने अलग में रहते हैं, उन सबको इन लोकल बंदों से कोई भी मतलब नहीं होता। फिर लू फेंग उन सबसे कहता है कि यहाँ पर ये प्लेस बहुत ही डिसेंडेंट लगता है, ये जरूर सैलेड माउंट बीस्ट होगा। अभी के मरतबा वो ऐसे ही आगे बढ़ने लगता है और कहता है कि यहाँ का सिटी लॉर्ड जरूर डोमेन लॉर्ड लेवल का होगा। फिर वो कहता है कि मुझे ब्लड रिवर क्रिस्टल की जरूरत होती है और ये वही चीज़ होती है जो कि लू फेंग के मिशन में एकम्प्लिश होती है। और अब फिर लू फेंग कहता है कि जितनी इन्फॉर्मेशन मुझे वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी के बारे में मिली थी उससे मुझे कभी भी ये नहीं पता चला कि आखिर ये क्रिस्टल कैसे हुए होते हैं। बस इतना बताया गया कि ये क्रिस्टल एक ट्रेजर है इस वर्ल्ड में, यहाँ पे एक कोई भी इडियट नहीं है जो कि इस ट्रेजर्स के बारे में जानता है। और अभी के मर्तबा वो इसी सब के बारे में सोच रहा होता है। और अब फिर यहाँ पे लू फेंग अभी भी अपने सीक्रेट को छुपाए हुए होता है और यहाँ पे अपने उसने रो प्रोफाइल रखा होता है कि वो अभी बहुत ही वीक बंदा है, क्योंकि अगर वो स्ट्रांग होने को दिखा देता तो शायद उन लोगों को शक भी हो जाता है। और फिर हमें इस पूरे जंगल को दिखाया जाता है जहाँ पे वो गुजर के निकल के अपनी सिटी की तरफ जा रहे थे, लेकिन वहाँ के बीच जितने भी थे वो मुश्किल से ही पूरे जाके स्टार लेवल नाइन या एट के ही हो सकते थे। वहाँ पे कोई भी यूनिवर्सल लेवल का बीस्ट था ही नहीं। और फिर में सीन चेंज कर उन दोनों बंदे को दिखाया जाता है जहाँ पे सिल्वर आर्मर यूथ उस लू फेंग से बात कर रहा होता है। अभी के मर्तबा टॉल और स्टडी ठंकर अंकल और बाकी सारे गार्ड्स उसको देख रहे होते हैं और यहाँ पे वो कहते हैं ये बंदा बहुत ही डम है, यहाँ पे हम लोग मिल गए, नहीं तो ये बंदा मारा ही जाता है। और यहाँ पे अपने आप को सब हीरोइन समझ रहे थे। फिर यहाँ पे उन सबसे बात करने लगते हैं जहाँ पे वो कहते हैं कि वो फैंग को तो मैंगो बेस्ट मारने ही वाला था। यहाँ पे उसके चेहरे शौक और फियर से भी भरी हुई थी और यहाँ पे ऐसे ही करके वो बात करने लगती, लेकिन यहाँ पे उन सब के बकवास सुनकर थर्ड अंकल सबको चुप रहने को बोलते और इसी कारण सारे गार्ड्स चुप हो जाते हैं। और हमें यहाँ पे दिखाया जाता है कि यहाँ पे उनको और जाने के लिए थाउजेंड ऑफ किलोमीटर्स का रास्ता तय करना था। और यहाँ पे वो कहते हैं कि यहाँ पे आगे हमें लुटेरे मिल सकते हैं जो कि हमें लूट सकते हैं। और वो कहते हैं कि कोई दिक्कत नहीं, आने दो जिसको आना है, अगर छोटे टीम आए तो यहाँ पे आके खुद का सुसाइड करेंगे, इसमें हमारा घाटा कोई नहीं होने वाला है। और वो कहता है चलो यहाँ से आगे चलते हैं। और यहाँ पे वो कहते हैं लू फैंग तुम्हें पीछे ही रहना क्योंकि तुम्हें प्रोटेक्शन की जरूरत है। और यहाँ पे वो सबको प्रोटेक्ट करना ही चाहते थे और अभी के मर्तबा वो उसको लेके आगे बढ़ जाते हैं। और अब फिर वहाँ पे हमें एक और टीम को दिखाया जाता है जो वहाँ पे आ चुका होता है उन सब के पास और यहाँ पे उन सबसे बात होने लगती है और अभी के मर्तबा उन दोनों में थोड़ी सी बहस होने लगती है। और वहाँ पे हमें यांग फंग नाम का एक बंदा दिखाया जाता है जो कहता है सिल्वर आर्मर यूथ कि अपनी बकवास बंद करो। और अभी के मर्तबा वहाँ पे वो दोनों एक दूसरे से झगड़ने ही वाले थे। और यहाँ पे वो अपनी ह्यूमिलेशन का बदला लेने वाले थे। और अभी के मर्तबा में उन पार्टी को दिखाया जाता है जो कि लू फैंग जिस पार्टी में था उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा था। और अभी के मर्तबा हमें इस ग्रुप जो कि यू फैंग के अंदर होता उसमें टेन अंडरलिंग्स मौजूद थे, जहां पर एक तो स्टार लेवल नाइन का और नाइन स्टार लेवल सेवन और एट के मौजूद थे। और वहां पे उनके साइड में अगर नाकी का देखा जाए जो कि लू फैंग का टीम था, वहां पे थंडर अंकल वो भी सिर्फ स्टार लेवल सिक्स और सेवन में ही थे और उनकी टीम उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थी। और अभी के मर्तबा थंडर अंकल कहते हैं कि हम लोग बहुत ही बड़ी मुसीबत में थे, यहाँ पे इन सब की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है, इनकी यू फैमिली की स्ट्रॉन्गेस्ट उनकी आधी टीम तो हमारे साथ आ चुकी है और अभी के मर्तबा हम यहाँ पे कुछ नहीं कर सकते हैं। और मैं वहाँ पे एक बंदे को दिखाया जाता जो क्या था कैप्टन हमें क्या करना चाहिए, ये सब स्काई लेवल के पाइनएप्पल वॉरियर्स हो चुके हैं और ये अकेला बंदा ही हम सबको मार सकता है। और अभी के मर्तबा टीम पूरी तरीके से परेशान हो जाता है क्योंकि वहां पे वो उन सबके द्वारा घेरे जा चुके थे और यहाँ पे वो अपने फैमिली का बदला भी लेने वाले थे। और अब फिर हमें सिल्वर आर्मर यूथ को दिखाया जा जो कि यू फैंग से कहते कि आखिर तुम हमसे चाहते क्या हो। और अब फिर हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कहता है ये हुआ ना कोई ट्रू वॉरियर्स की बात। और मैं उन सबको दिखाया जाता है कि मैं तुम्हें आज बहुत ही अच्छा सबक सिखाने वाला हूँ, मैं यहाँ पे किसी को मारने वाला तो नहीं हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे नाके और बाकी सबको ग्रैब करने आया हूँ। और आप फिर यहाँ पे वो सारे वॉरियर्स उस पर टूट पड़ने के लिए रेडी होते हैं। और अब फिर यहाँ पे वो कहता है कि यहाँ पे कोई भी रेसिस्ट करने की कोशिश करेगा तो उसको मार देना, यहाँ पे उस नाके को मत मारना क्योंकि वो यंग मास्टर है, क्योंकि वो मेरा तो गुड ब्रदर है जो मेरे साथ गांव में पढ़कर बड़ा हुआ था। और अब फिर हमें सीन चेंज कर लू फैंग को दिखाया जाता है जो कि उन्हीं सब के पीछे रहकर इन सारी बातों को सुन रहा होता है और वो सुनता है सबको मार दो जो भी रेजिस्ट करने की कोशिश करेगा। और अभी के मरते वो लोग आगे बढ़ जाते हैं और यहाँ पे वो सारी टीम के बहुत ही अगले एक्सप्रेशन हो जाते हैं कि आगे वो लोग करेंगे क्या। और हमें उन सारे ग्रुप्स ऑफ वॉरियर्स को दिखाया जाता है जो कि उन सब की तरफ बढ़ रहे होते हैं, लेकिन तभी वो बीच में ही रुक जाते हैं और कहते हैं कि ये अच्छा नहीं है। हमें दिखाया जाता है कि उनके माइंड में आता है गेट लॉस्ट, मतलब यहाँ से चले जाओ। और यहाँ पे उन सारे के अंदर थंडर गॉड रोड जैसी आवाज आ रही होती है और यहाँ पे उन सारे को प्रेशर महसूस हो रहा होता है कि कोई उन पे प्रेशर डाल रहा अपनी कॉन्शियसनेस पे और उनके डिस्ट्रॉय करने की बात आ रही होती है, उसके माइंड में आ रही थी यहाँ से चले जाओ, भाग जाओ यहाँ से। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते हैं कि आखिर वो बंदा कौन है जो उनके माइंड में ये सब बोल रहा था, क्या Luo Feng है या फिर कोई और बंदा, या फिर उन सबको सीक्रेटली हेल्प कर रहा था। तो जानते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।